हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल shyna Goyal पर। सो फ्रेंड्स, इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं inclusive school का टॉपिक है the persons with disability act जो है 1995 का, ठीक है, PWD भी इसको कहते हैं, person with disability act 1995। तो इस टॉपिक को हम आज इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं कंप्लीट। तो इसके जो प्रीवियस टॉपिक्स हैं हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं या प्रीवियस वीडियोज़ ही आप देखेंगे, बिल्कुल लेटेस्ट वही टॉपिक्स अपलोड हुए हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे SCRIBE कर लीजिए और बेल को क्लिक कर दें ताकि मेरे कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप मिस ना करें। So now starting with the topic. तो जो ये एक्ट है, सबसे पहले ये इन्फोर्समेंट में कब आया, that is on seventh February 1996। ये फंडामेंटल राइट्स किसको देता है? सभी डिसेबल्ड पीपल को, जो डिसेबल्ड हैं, किसी प्रकार की उनको डिसेबिलिटी है, ताकि वो इक्वल uh, उनको अपॉर्चुनिटीज़ मिले in our country. Opportunity in the sense, चाहे वो एजुकेशन फील्ड है, चाहे वो जॉब्स हैं, व्हाटसोएवर, इक्वल अपॉर्चुनिटी हर जगह उनको मिले। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है like education, employment, vocational training, research, man power development, जो भी एरियाज होते हैं, ठीक है, रिजर्वेशंस हैं, बैरियर फ्री एनवायरनमेंट है, तो ये चीज़ें सारी उनको मिलनी चाहिए। इसके साथ साथ जो unemployment allowance for the disabled, special insurance schemes होनी चाहिए इनके रिलेटेड, एटसेट्रा, काफ़ी कुछ हैं। तो इस एक्ट में कितने चैप्टर्स हैं, वो हैं 14 चैप्टर्स, 74 क्लॉजेज हैं, ठीक है। तो इस तरह से हर चैप्टर में अपना अपना लिखा हुआ है। चैप्टर 1 में बेसिकली जो दिया हुआ है that is for the blindness, low vision, leprosy, hearing impairment, locomotive disability. तो disabled people in one who is one who is suffering from not less than 40% of any of the disability as certified by medical authority. तो ये लाइन मेंशन आप कर देना ज़रूरी से कि 40% से कम है जो, ठीक है, उनको हम क्या बोलेंगे, डिसेबिलिटी उनकी, जैसे मेडिकल अथॉरिटी चेक करके बताएगी ना, अगर 40% के पास है, ठीक है, उससे कम ज़्यादा, उसी के अकॉर्डिंग डिसेबल्ड पर्सन उसको बोला जाएगा। Next, there is a provision in the act to create central level and state level coordination. अब देखो, अगर इस तरह से एक्ट्स जो हैं ये चलते हैं तो इसको कोऑर्डिनेट करने के लिए सेंट्रल लेवल पर अलग जो कमेटी है वो है, और स्टेट लेवल की कोऑर्डिनेशन के लिए अलग कमेटी है, और जो स्टेट लेवल की कमेटी है वो सेंटर को रिपोर्ट करती है ताकि जो फंक्शनिंग है वो प्रॉपर से चले। जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं गवर्नमेंट की हैं, एनजीओज की हैं, तो उन चीज़ों को देखा जाए, अगर कहीं पे कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उनको दूर किया जाए। Now the act provides direction to government and local bodies for the following activities. इनको चाहे आप इसके फीचर्स कह लो, ठीक है, जो भी इसके मेन पॉइंट्स हैं वो यही हैं।
First is prevention and early detection of disability, यानी कि सबसे पहले तो डिसेबिलिटीज़ को ढूंढना कि ये डिटेक्ट कर लो कि ये डिसेबिलिटी इस पर्सन में है, फिर उसको प्रिवेंट कैसे किया, किया जा सकता है। All children shall be screened once a year for identifying at risk case. हर बच्चों को, कोई भी बच्चा है साल में एक बार उसका फॉर द डिसेबिलिटी टेस्ट होना चाहिए कि क्या वो बच्चा नॉर्मल है या कहीं डिसेबल तो नहीं है किसी प्रकार की उनको। Staff of primary health centres shall be trained to assist in this work. तो ये सारे जो हैं लाइक मेजर्स लेने चाहिए प्री नेटल के लिए, पेरीनेटल के लिए and post natal care of mother and child awareness campaigns. क्योंकि देखो जो डिसेबिलिटी होती है ना उसके मैक्सिमम चांसेस कब होते हैं, यहाँ पर जब प्री नेटल स्टेट होती है, यानी कि जिसको हम गर्भावस्था कहते हैं, प्रेगनेंसी होती है, then perinatal and post natal care of mother, यानी कि प्रेगनेंसी होती है, फिर डिलीवरी होती है, फिर उसके बाद की जो कंडीशंस होती हैं, ये तीनों सिचुएशंस मोस्ट क्रिटिकल होती हैं डिसेबिलिटी के लिए। तो उन चीज़ों पर मदर पर भी ध्यान दिया जाना चाहिए और बच्चों का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। Then second point is education. Every child with disability, जो भी बच्चे को डिसेबिलिटी है उसको राइट है कि वो फ्री एजुकेशन ले। कितनी एज तक? 18 साल की उम्र तक। तो देखो एस्टिमेट जो 18 साल का बच्चा होता है ना, वो 17 से 18 ये जो एज होती है ना, यहाँ तक बच्चा प्लस टू की क्लास जो हम जनरली अगर देखें ना तो ट्वेल्थ क्लास वो पास ऑन कर लेता है, ठीक है। उसके बाद अगर ग्रेजुएशन करे तो 21 साल की उम्र में जो है ग्रेजुएशन हो जाती है, इस अकॉर्डिंग जो ये एज होती है। तो प्लस टू तक एटलीस्ट सभी बच्चों को फ्री एजुकेशन मिलनी चाहिए जो डिसेबल्ड हैं। तो बैरियर फ्री एनवायरनमेंट भी उनको मिलना चाहिए। Teachers training institution shall be established to develop requisite man power. Teacher training institute होने चाहिए, क्योंकि जब हम डिसेबिलिटी के साथ डील करते हैं तो टीचर्स भी रिसोर्स टीचर की तरह होते हैं, जो स्पेशल टीचर्स होते हैं। देन देखो non formal education. Then third point is employment. Three percent vacancies in government shall be reserved for blindness या फिर लो विजन, हियरिंग इम्पेयरमेंट। इन लोगों के लिए जो तीन परसेंट वैकेंसीज हैं ये होनी चाहिए फॉर द डिसेबिलिटी जो इस तरह की है। Then government education institutions including those receiving grant from government shall reserve at least three percent of seats. वही अगर तीन परसेंट वैकेंसीज हैं तो रिजर्व भी तो करेंगे ना तीन परसेंट सीट्स, तभी तो उनको वैकेंसीज अलॉट होंगी। No employee can be sacked और demoted if they become disabled during service. तो किसी को भी मतलब डिमोट नहीं किया जाएगा अगर ड्यूरिंग सर्विस के टाइम पर वो डिसेबल्ड हो जाते हैं, तो वो सर्विस उनको कंटिन्यू करने दी जाएगी। Then is non discrimination point number four. All the places of public utilities, public buildings, rail compartments, कोई भी ऐसी जो पब्लिक प्लेसेस हैं वो बैरियर फ्री होनी चाहिए to give easy access. Like अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, अगेन रैंप और स्टेयर्स की बिल्कुल बेस्ट एग्जांपल रहती है, या फिर अगर विजन की बात हम करें तो बड़े बड़े अक्षरों में सभी जगह लिखा होना चाहिए, ठीक है। अनाउंसमेंट्स होती हैं तो वो क्या है, जिनको नहीं नज़र आता वो अनाउंसमेंट सुन लेते हैं, जिनको थोड़ा बड़े अक्षर नज़र आते हैं तो वो बड़ा जो लिखा होता है स्क्रीन पर या फिर बड़े बैनर्स लगे होते हैं वहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरह का फैसिलिटीज़ होनी चाहिए पब्लिक प्लेसेस में। Then is research and development, age relaxation and health and safety measures in work place environment होनी चाहिए। Then poverty alleviation schemes हैं, फिर रिजर्वेशन फिर जो है तीन परसेंट की इनको मिलती है। Then is affirmative action, aids and appliances shall be made available, allotment of land shall be made at concessional rates for housing. तो जो डिसेबल्ड पर्सन होते हैं इनको ऐसे नहीं कि जितना मर्जी रेट लगा लो, तो इनके लिए कंसेशन रेट्स होना चाहिए ताकि अपने जो जीवन है वो अच्छे से व्यतीत कर सकें। चलो गवर्नमेंट इनको रिजर्वेशंस दे रही है, जॉब्स में इनकी सीट्स पक्की हो रही हैं, तो रहने के लिए घर या फिर जो बिजनेस है, अगर इनको किसी भी तरह की फील्ड में जाना है तो वहाँ पे कंसेशन मिलने चाहिए, चाहे वो हाउसिंग है, बिजनेस है, स्पेशल स्कूल्स हैं या कोई भी इस तरह की फैसिलिटी है। Then seventh point is the social security, financial assistance to NGOs, financial assistance होनी चाहिए क्योंकि एनजीओज क्या है, यही दान दक्षिणा से काम करते हैं ना, जहाँ पे हम कहते हैं गुप्त दान हो गया या फिर एनजीओज को फंड मिल गया तो उसी पर तो ये चलते हैं, तो वो इनको असिस्टेंस पक्का मिलनी चाहिए। Then is insurance coverage to employees with disability. उसके बाद पॉइंट नंबर एट हमारे पास आता है grievances redressal. Any violation of rights people with disability may move to the Chief Commissioner for Person with Disability in Center and Commissioner in State. कोई भी राइट्स अगर आप लोगों की फॉलो नहीं हो रही है, जो डिसेबिलिटी वाले लोग हैं अगर उनकी कोई राइट्स फॉलो नहीं हो रही है, वायलेट हो रही हैं, तो वो यहाँ पर अप्रोच कर सकते हैं और अपनी जो बात है वहाँ पर बता सकते हैं। Then is mass awareness through TV और रेडियो एंड अदर मीडिया। अब देखो ये चीज़ें पता है हमें कि सभी को फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, तो जो नॉर्मल पीपल हैं, ठीक है, उनको भी अवेयर करना इन चीज़ों के बारे में ताकि वो उनको रोके ना डिसेबल पर्सन को कि ये उनका अधिकार है। और डिसेबल पर्सन्स को भी पता होना चाहिए कि ये हमारे लिए बेनिफिट्स गवर्नमेंट ने दिए हुए हैं। अगर आपको पता नहीं होगा तो बेनिफिट्स आप लोगे कैसे, कहीं पे हम कैसे क्लेम करेंगे कि भाई हम डिसेबल्ड हैं, ये गवर्नमेंट्स की स्कीम है, आप हमें इसके तहत ये बेनिफिट दीजिए। अगर आप डी, उसको डिमांड करेंगे तभी तो आपको मिलेगा ना। उसी रिगार्डिंग मास अवेयरनेस होनी चाहिए। आजकल तो इंटरनेट ही काफ़ी है, TV, radio and other media, online आप कुछ भी देख सकते हैं, ठीक है, इंस्पायर हो सकते हैं और अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। Encourage people on general health, hygiene and sanitation, सारी चीज़ों के बारे में, for prenatal, perinatal and postnatal care, ठीक है, causes and methods of prevention of disabilities, सारी चीज़ों के बारे में, ना सिर्फ इनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या फिर इनको जो बेनिफिट्स मिल रहे हैं उसके लिए नहीं, ओवरऑल सभी को अवेयर करना हर चीज़ के लिए जो जनरल हमारी हेल्थ एंड हाइजीन है, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा ये वाला जो मेन फीचर्स हैं इसके ये भी कंप्लीट होते हैं, साथ में ये टॉपिक भी कंप्लीट है। सो फ्रेंड्स, आने वाले सेशन में जो है और भी टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे one by one. So video को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। See you in the next video, till then keep watching.